So very good morning to everyone. आइए चर्चा करते हैं संगीत और नृत्य पर, और इनका क्या भगवान से कोई संबंध है, भगवान की प्राप्ति से कोई संबंध है? देखिए, जैसा कि आपको मैं पहले बता भी चुका हूँ कि सृष्टि में, सृष्टि का जो प्रारंभ है वो कहते हैं कि अनाहत नाद से हुआ। ठीक है, ब्रह्मा जी ने नाद की तो सृष्टि बनी। नाद means it's a sort of sound, तो ठीक है, तो साउंड से ही पृथ्वी का जन्म हुआ, ब्रह्मांड बना। तो आप समझ सकते हैं कि साउंड का या <clears throat> कितना महत्व है। लेकिन मैं आपको बताऊं, वो एक किस्म की साउंड नहीं रही होगी, वो एक किस्म का संगीत रहा होगा, ठीक है, जिससे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। कहते हैं सारे गामा पादा नीसा, सात स्वर हैं, सात शरीर में चक्र हैं, यही चक्र हैं जो सातों सुरों के बंधे हुए हैं और उन्हीं से संगीत निकलता है। देखो, मैं तुम्हें बिल्कुल सीधे बिना घुमा फिराए बताता हूँ, जिस मनुष्य में संगीत और नृत्य के प्रति, ठीक है, अगर आप music और Dance से प्रेम करते हैं या आपकी रुचि है, तो आप परमेश्वर के निकट हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि परमेश्वर को नृत्य और संगीत पसंद है। आप मुझे भी देखते होंगे, आप सोचते होंगे बीच बीच में Dance के वीडियो कहाँ से आ जाते हैं, इसमें आध्यात्मिक गुरु होना चाहिए। तुम सोचते हो कि <clears throat> एकदम सीरियस होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो संगीत और नृत्य आप जितना ज़्यादा कर सकें, ठीक है, उतना आनंद, उतना आप प्रभु के नज़दीक हैं, क्योंकि ये आपको, ये आत्मा का विषय है, ये शरीर का विषय नहीं है, ठीक है। बाकी जो भी कुछ आप करते हैं, खा रहे हो, पी रहे हो, तो शरीर को लग रहा है, उसका आत्मा से कोई लेना देना नहीं, ठीक है। लेकिन ये जो संगीत और नृत्य है, ये आत्मा का विषय है और ये अनादिकाल से चला आ रहा है। आप देखते नहीं, जैसे कि कोई गाना बजता है तो आप अपने आप थिरकने लगते हैं। ऐसा नहीं होता है कि आपको थिरकाना पड़ता है, थिरको थिरको। कुछ ऐसे होते हैं जिनको नहीं थिरक पाते गाना सुन करके भी, वो सबके अंदर अंदर के चक्र की अवस्था है। लेकिन बहुधा लोग अगर एक अच्छा संगीत बज रहा हो तो वो उनको नृत्य करने का मन करता है, क्योंकि तुमने कभी नहीं सोचा कि तुम क्यों Dance करना चाहते हो, तुम संगीत सुन के क्यों नाचने लगते हो, ये तुमने कभी सोचा इस बारे में? तुमने नहीं सोचा। क्यों? क्योंकि तुम सोचते ही नहीं हो इस तरीके से। संगीत सुन के हम क्यों नाचते हैं, या हम शादियों में गाना बजता है तो हम क्यों Dance करते हैं, डीजे लगा के हम क्यों Dance करते हैं? उसका सीधा सा कारण ये है कि ये संगीत हमारे अंदर, हमारी आत्मा में कहीं जा कर के जुड़ता है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, ये अनाहत चक्र से कहीं हृदय में जा कर के इसकी कोई नाड़ी जुड़ती होगी, तभी ये हमें आनंद देता है। और वो नाड़ी अवश्य ही आत्म के जो पर, आत्मा का जो अणु होता है उससे उसका कहीं ना कहीं संबंध है, तभी तो हमें आनंद आता है। तो निश्चित रूप से ये संगीत और ये जो नृत्य हैं, ये परमेश्वर को निकट हैं और ये परमेश्वर को प्रिय हैं, ऐसा माना जा सकता है। माना क्या जा सकता है, ऐसा सही है, ऐसा है ही, ठीक है।
जहाँ तक नृत्य की बात है तो नृत्य अलग अलग किस्म से होता है। नृत्य, हर एक नृत्य का जो स्टेप है, चाहे वो कोई भी नृत्य हो, किसी भी किस्म का पॉप, रॉक, हिप हॉप, चाहे रॉक, चाहे क्लासिकल, चाहे भरतनाट्यम हो, चाहे कुचिपुड़ी हो, वो सब किसी न किसी अवस्था के चक्र की जागृति को दिखाता है। ठीक है? उसका जब तुम किसी भी चीज़ को, जैसे मान लो आप कमर भी हिलाते हो तो वो मणिपुर चक्र को हिलाता है। वहाँ पर वो जो चक्र मौजूद है वो उसको एक्टिवेट करने में हेल्प करता है। ठीक है? तो Dance एक ऐसी प्रोसेस है, music एक ऐसी प्रोसेस है जिसके द्वारा आपने, आप परमेश्वर तक पहुँच भी सकते हैं। <clears throat> ये परमेश्वर तक पहुँचाने का एक मार्ग भी है, मैं आपको बता दूँ। आपने music थेरेपी, Dance थेरेपी सुनी होगी और आजकल मेरे ख्याल से वीडियोस यूट्यूब में होंगे ही। <clears throat> मैंने देखे नहीं Dance थेरेपी या music थेरेपी के वीडियोस, लेकिन मैंने ऐसा सुना है कि ऐसी थेरेपियाँ होती हैं। तो मुझे तो आप जब भी नृत्य करेंगे, किसी भी तरीके का नृत्य, अगर आप उसे सच उसी में लीन होकर के करेंगे तो आप उस परमेश्वर के करीब जा रहे हैं। आप मीराबाई को ले लीजिए, वो एक तारा बजाती थी और संगीत बजाती थी और वो परमेश्वर तक पहुँच गई, क्योंकि वही एक माध्यम है गाना, भजन, कीर्तन। क्या है ये कीर्तन? ये एक किस्म की music है, ये एक किस्म की वाइब्रेशन है, ये एक ऐसी वाइब है जो हमारे को परमेश्वर से जोड़ती है। <clears throat> ठीक है, ये एक पॉजिटिव किस्म की वाइब्रेशन निकालती है। चाहे हम नाम संकीर्तन कर रहे हों, चाहे हम भजन कर रहे हों, चाहे हम नृत्य कर रहे हों, तो उसमें ऐसे खो जाओ जैसे कि तुम परमेश्वर के हो गए। तुम ऐसे खो जाओ, बस उसको सोचते सोचते तुम उसी में ही लीन हो जाओगे। तो नृत्य और संगीत की इतनी महिमा है और परमेश्वर को ये इतना प्रिय है कि अगर इसे सच्चे मन से किया जाए तो इससे परमेश्वर सीधे ऊपर चला जाता है। चाहे भक्तों, भगवान के प्रिय भक्तों को ले लीजिए, आप नारद को ले लीजिए, चाहे मीरा का उदाहरण ले लीजिए, चाहे जो भी है, चाहे कबीर हो, रैदास हो, सब गाते ही तो थे। क्या करते थे? गाते हैं बैठ करके, हरिनाम संकीर्तन चल रहा है, कीर्तन चल रहा है, जप चल रहा है, कुछ मतलब हो रहा है संगीत नृत्य हर जगह। चैतन्य महाप्रभु को ले लीजिए, आनंद की महिमा बह रही है। कितने बढ़िया बढ़िया प्रभु के गायक, मतलब प्रभु के भक्त हुए हैं जो सिर्फ गा गा करके प्रभु को रिझाते हैं। सूरदास, तुलसीदास बड़ी बड़ी रचनाएं करते हैं और गाते रहते हैं उनको। तो संगीत और नृत्य की महिमा अपरंपार है और ये सीधे परमेश्वर से आपको जोड़ती है। इसलिए अगर आप में संगीत और नृत्य के प्रति रुचि है तो ये बहुत अच्छा चीज़ है, क्योंकि ये एक हायर फील्ड है, ये एक क्रिएटिविटी की हायर फील्ड है जो कि आपको परमेश्वर के करीब ले जाती है। ठीक है, चलिए, धन्यवाद। <clears throat>